Hello everyone, welcome to the Thrive Institute of Education online classes. और जो चैप्टर मैं आपको आज कराने वाला हूँ बहुत ही काम का, बहुत अच्छा चैप्टर है और ये इजी नहीं है, मैं आपको पहले ही बता देता हूँ, लेकिन ये इजी बन जाएगा अगर आप उसको ध्यान से देखेंगे। ये बहुत सारे चैप्टर का एक मिश्रण के तौर पर कराऊंगा। मैं कह सकता हूँ कि आज मैं आपको तकरीबन चार से पाँच चैप्टर कवर कराने वाला हूँ इस लेक्चर के अंदर। तो इस चैप्टर को देखने के साथ साथ आपको उस पर ध्यान देना है क्योंकि ये चैप्टर बहुत ही काम का होने वाला है, बहुत ही ज़्यादा आपके यूज़ में आने वाला है। दूसरा, ये वीडियो थोड़ी सी बड़ी होने वाली है तो वीडियो के साथ बने रहना, क्योंकि अगर आपने वीडियो के बीच में छोड़ा तो हमेशा मैं कहता हूँ जो थोड़ी नॉलेज होती है नुकसानदायक होती है, आपको दिक्कत आ सकती है। तो जो चैप्टर मैं आज कवर करने वाला हूँ ये एक वीडियो नहीं है, ये समझ लीजिए चार पाँच वीडियो को कॉन्सेप्ट है, ये बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर मैं आपको कराने वाला हूँ। आज जो मैं आपको कराने वाला हूँ वो है वुड रैदर, वुड सूनर या फिर रैदर देन या प्रीफर या फिर वुड प्रीफर टू। ये चैप्टर मैं आपको कराने वाला हूँ। दोबारा सुन लीजिए, वुड रैदर, वुड सूनर या फिर रैदर देन या फिर प्रीफर या फिर वुड प्रीफर टू। ये चैप्टर मैं आपको कराने वाला हूँ। बहुत ही काम का चैप्टर है, जनरल यूज़ में बहुत काम आता है, जनरल स्पीकिंग में भी काफ़ी काम, काफ़ी काम आता है और रिटन क्वेश्चन में तो चलता ही चलता है। तो ये आपकी इंग्लिश की स्पीकिंग तो इंप्रूव करेगा करेगा, प्लस में साथ के साथ आपका ग्रामर भी इंप्रूव करेगा, जो बहुत मदद करने वाला है। वीडियो थोड़ी बड़ी है, बने रहना, बहुत काम का चैप्टर है। चलिए देखते हैं इसका इस्तेमाल किस तरह से करा जाता है।
आइए शुरुआत करते हैं आज के चैप्टर्स की। जैसे कि मैं आपको बता चुका हूँ, आज हम काफ़ी सारा बड़ा, काफ़ी बड़े चैप्टर्स, काफ़ी सारे चैप्टर कवर करने वाले हैं और इन चैप्टर्स को काफ़ी ज़्यादा यूज़ होता है, काफ़ी ज़्यादा बोला जाता है spoken english के अंदर भी और हमारे रिटन कॉन्सेप्ट में भी। ये चैप्टर काफ़ी ज़्यादा चलन में है, काफ़ी ज़्यादा यूज़ होते हैं। और जो चैप्टर मैं आपको कवर कराने वाला हूँ उनमें से हमारे यहाँ आज हैं would rather, would sooner, rather than, prefer और वुड प्रीफर। ये सारे के सारे सिलेबस तकरीबन तकरीबन सिमिलर होते हैं, इनके यूज़ तकरीबन तकरीबन सिमिलर होते हैं, बस इनके कॉन्सेप्ट थोड़े से डिफरेंट होते हैं, यानी रूल में थोड़ा सा चेंज होता है जिसकी वजह से हल्का सा चेंज आता है। तो ये सारे चैप्टर मैं आपको आज कवर कराने वाले हूँ, तो आप पूरी वीडियो का ध्यान से बने रहना और कंटिन्यू देखना, अदरवाइज ये वीडियो आपको समझ नहीं आएगी क्योंकि अधूरी चीज़ हमेशा नुकसानदायक होती है, तो आपको वीडियो में बने रहना है। चलिए वुड रैदर और वुड सूनर से शुरुआत करते हैं और धीरे धीरे मैं ये सारे चैप्टर आपको इसके साथ कराता जाऊंगा। तो वुड रैदर और वुड सूनर से शुरुआत करते हैं। वुड रैदर और वुड सूनर की बात करें या उस पूरे चैप्टर की बात करें तो कॉन्सेप्ट जो बन के निकल के आता है वो बन के आता है पसंद व्यक्त करने के लिए, किसी व्यक्ति की चॉइस को पसंद करने, मतलब डिफाइन करने के लिए, कोई क्रिया दूसरी क्रिया से ज़्यादा पसंद करना, अच्छा लगना या अच्छा लगेगा या अच्छा लगता है, ये बताने के लिए वुड रैदर अथवा वुड सूनर का प्रयोग होता है या होगा। अगर हम इसको एग्जाम्पल की बात करें, फॉर्मेट की बात करें, तो मैं आपको पहले एक रूल लिखवाता हूं जिससे आपको ये चैप्टर अच्छे से क्लियर हो जाएगा। देखिए वुड रैदर और वुड सूनर की बात करें तो सर सिंपल सा होता है, वो इस तरीके से होगा। रूल देखते हैं, रूल कैसे होगा।
इसका रूल होगा सब्जेक्ट प्लस में वुड रैदर प्लस में वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म प्लस में देन प्लस में वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म और प्लस में ऑब्जेक्ट। बिल्कुल सही, ये एक हमारा रूल है। इस रूल के माध्यम से हम बहुत आसानी से बाकी सेंटेंस भी बना पाएँगे जो इससे रिलेट करते हैं। चलिए एग्जाम्पल भी लेते हैं ताकि आपको और अच्छे से क्लियर हो जाए। मान लीजिए मैं कहता हूँ, वहाँ काम करने की अपेक्षा उसे भूखा रहना अधिक अच्छा लगेगा। तो आप इस सेंटेंस की सेंस को समझने की कोशिश करना। यहाँ मैंने कहा वहाँ काम करने की अपेक्षा, यानी उसे काम तो करना है पर किसी पर्टिकुलर जगह को बता रहा है व्यक्ति कि वहाँ काम करने की अपेक्षा उसे भूखा रहना पसंद है, अच्छा लगेगा, ये कह रहा है। तो इस फॉर्मेट को हम कैसे बनाएँगे, यानी वो अपनी चॉइस को डिफाइन कर रहा है। तो हम बोलेंगे इसको रूल के हिसाब से, रूल पे आपको ध्यान रखना है, रूल के अकॉर्डिंग चलना है। तो रूल के हिसाब से सबसे पहले सब्जेक्ट लगाना है, तो सब्जेक्ट आएगा हमारा he, he would rather starve than work there, है ना, कितना आसान था। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर मैं इसको कुछ और एग्जाम्पल से डिफाइन करूँ, मान लीजिए मैं कहता हूँ हम शरण में जाने की बजाय मरना पसंद करेंगे, हम शरण में जाने की बजाय मरना पसंद करेंगे, तो ये कैसे बनेगा? यहाँ पे भी चॉइस को डिफाइन करा जाए, मतलब शरण में जाने, शरण मतलब हमारा होता है सरेंडर करना, है ना, तो सरेंडर करने के बजाय बंदा मरना पसंद करेगा। तो यहाँ पे भी चॉइस को डिफाइन करना है, यानी इससे ज़्यादा उसे। तो हम क्या कहेंगे, we would rather die than surrender, we would rather die than surrender. चलिए एग्जाम्पल और लेते हैं। उससे शादी करने की अपेक्षा मुझे ज़िंदगी पर ब्रह्मचारी रहना अच्छा लगेगा। ब्रह्मचारी यानी बैचलर, कुंवारा। तो हम कैसे बनाएँगे इसको? I would rather remain bachelor all my life than marry her, है ना। तो पता नहीं कैसा व्यक्ति होगा जिसे ऐसा करना पसंद है। तो, तो सिंपल सा रूल है, सिंपल सा फॉर्मेट है। तो ये हमारा वुड रैदर और वुड सुनर का हुआ, दोनों का कॉन्सेप्ट इस तरह के सिमिलर ही होते हैं। लेकिन अगर इसी जगह पे हम रैदर देन लगाएँ, तो मैंने आपको मेंशन किया हुआ है कि आज हम क्या करने वाले हैं, would rather, would sooner, would rather, sorry rather than prefer और वुड प्रीफर। तो अब बात करते हैं रैदर देन की। इसी कॉन्सेप्ट को हम रैदर देन के थ्रू भी बना सकते हैं। रैदर देन से भी ये वाक्य बन सकता है, जैसे कि अगर इसी वाक्य को बनाए तो हम क्या जोड़ेंगे, rather than marry her I would remain bachelor all my life. तो आपको रैदर देन पहले लगाना है और आपको बाकी का सेंटेंस जोड़ देना है, जिसमें कोई भी दिक्कत आपको नहीं आएगी। समझे मेरी बात? चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए ये तो होगी हमारी वुड रैदर देन की बात, लेकिन अगर इसी सेंटेंस के अंदर, यानी ये जो हमारा था वुड रैदर था, वुड रैदर के स्थान पर अगर प्रीफर का प्रयोग करें तो भी सेंटेंस बनाया जा सकता है। यानी अगर हम प्रीफर लगाएँ तो प्रीफर, यानी सारे सेंटेंस जुड़े हुए हैं, थोड़ा थोड़ा चेंज है इसके अंदर, तो अगर अब इसी के अंदर हम प्रीफर लगाएँ तो इसको भी हम बना सकते हैं इसी रूल के माध्यम से। रूल में हल्का सा चेंज आएगा, तो रूल ध्यान लेते हैं एक बार, रूल क्या होगा। इसमें हमारा जो रूल होगा, अगर हम प्रीफर जोड़ते हैं तो रूल होगा सब्जेक्ट प्लस में प्रीफर प्लस में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस में आईएनजी या फिर नाउन, यानी कि आपको ध्यान रखना है यहाँ पे हम नाउन का यूज़ भी कर सकते हैं, या तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस में आईएनजी आएगी या फिर नाउन आएगा, प्लस में टू प्लस में वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म प्लस में आईएनजी या फिर नाउन, दोनों में से एक प्लस में ऑब्जेक्ट। आप फ़र्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी भी बोल सकते हैं और उसको आप फोर्थ फॉर्म भी बोल सकते हैं। ठीक है, आइए बात करते हैं। तो ये हमारा रूल हो गया। मैं एक बार रूल दोबारा से आपको मेंशन कर देता हूँ। सब्जेक्ट प्लस में प्रीफर प्लस में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी या फिर नाउन प्लस में टू प्लस में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस में आईएनजी या फिर नाउन प्लस में ऑब्जेक्ट। ये हमारा रूल होगा। इसमें आपको जो सेंटेंस मिलेंगे वो इस तरह से मिलेंगे, जैसे कि मैं कहता हूँ मुझे टैक्सी की अपेक्षा पैदल जाना पसंद है। अभी आप देखेंगे ये सिमिलर ही है वुड रैदर की तरह, जो भी हमने करा वुड रैदर की तरह ये चैप्टर है। बस जब हम प्रेफर यूज़ करेंगे तो उसमें हम आईएनजी या नाउन के साथ इसको इस्तेमाल करेंगे। अगर मैं आपको एग्जाम्पल दूँ तो मैं एक छोटी थ्योरी समझाऊँ तो वो ये होगी कि अगर हम वुड रैदर का से सेंटेंस को बनाते हैं, यानी अगर वुड रैदर से बनाते हैं तो उसमें फर्स्ट फॉर्म का इस्तेमाल हम कर सकते हैं और यानी वर्ब का इस्तेमाल करना कंपलसरी होता है। लेकिन अगर हम इसके अंदर प्रेफर लगाते हैं तो हम इसमें नाउन का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो छोटा छोटा चेंज है। चलो मैं एक बार एग्जांपल देता हूँ, आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा। मान लीजिए मैं कहता हूँ मुझे टैक्सी की अपेक्षा पैदल जाना पसंद है, मुझे टैक्सी की अपेक्षा पैदल जाना पसंद है। तो मैं यहाँ पे अगर प्रेफर में बनाऊंगा तो इस सेंटेंस बनेगा I prefer walking to going by taxi, है ना। यानी मैंने यहाँ प्रेफर यूज़ करा तो वर्ब के साथ मैंने आईएनजी जोड़ा। अगर मैं इसी को वुड रैदर बनाऊंगा तो ये बनेगा I would rather walk than go by taxi. तो आप इसको अपना पूरी सबसे पहला वाला रूल देखिए, उससे मैच करेगा I would rather walk than go by taxi. एक चीज़ और आपको समझनी है, वुड रैदर के साथ क्रिया का होना जरूरी होता है, ठीक है, पर प्रेफर के साथ नाउन को भी प्रयोग किया जा सकता है। यानी हम यहाँ पे नाउन वाले सेंटेंस में लगा सकते हैं, जो कि मैंने आपको रूल में मेंशन किया है, प्रीफर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस में आईएनजी या फिर नाउन, है ना। तो आप नाउन भी यूज़ कर सकते हैं। नाउन कैसे बनेगा, किस तरह से बनेगा, आपको समझना पड़ेगा। लेकिन ये भी ध्यान रखना है, यही वाक्य अगर वुड रैदर के साथ बनाएंगे तो इसमें सिर्फ क्रिया का ही पार्ट आएगा, यानी कि आप इसके अंदर नाउन यूज़ नहीं करेंगे। चलिए एग्जाम्पल लेकर समझते हैं। मान लीजिए मैं कहता हूँ मुझे चाय से ज़्यादा कॉफ़ी पसंद है, मुझे चाय से ज़्यादा कॉफ़ी पसंद है। मैं यहाँ पे भी चॉइस को डिफाइन कर रहा हूँ। तो अगर इसी वाक्य को मैं प्रेफर में बनाऊंगा तो ये बनेगा I prefer coffee to tea, I prefer coffee to tea. लेकिन अगर यही वाक्य अगर मैं वुड रैदर से बनाऊंगा तो इसमें क्रिया का प्रयोग होगा, ना कि नाउन का। तो ये कैसे बनेगा, इसी सेंटेंस को हम कैसे बनाएंगे, I would rather take coffee than tea. तो मैंने यहाँ पे टेक लगाया, यानी कि मैंने यहाँ वर्ब का इस्तेमाल करा, पीने का इस्तेमाल करा। बात समझे मेरी बात, है ना। चलिए अगर मैं इसको दोबारा एग्जाम्पल लेता हूँ। मान लीजिए मैं कहता हूँ मुझे क्रिकेट से ज़्यादा फुटबॉल अच्छा लगता है, मुझे क्रिकेट से ज़्यादा फुटबॉल अच्छा लगता है। तो मैं इसको अगर प्रीफर से बनाऊंगा तो ये बनेगा I prefer football to cricket, I prefer football to cricket. लेकिन अगर यही वाक्य मैं वुड रैदर बनाऊंगा तो मुझे यहाँ वर्ब का इस्तेमाल करना पड़ेगा, यानी कि क्रिया इस्तेमाल करनी पड़ेगी। तो ये मैं बनाऊंगा आई वुड रैदर प्ले या फिर वॉच, जो भी आप लगाना चाहें, देखना या खेलना। तो आई वुड रैदर, मैं यहाँ पे प्ले इस्तेमाल कर रहा हूँ, I would rather play football than cricket. तो आपको पुराना रूल याद रखना है वुड रैदर वाला, तो यहाँ पे मैंने वुड रैदर इस्तेमाल करा। आई होप आपको अच्छे से क्लियर हो रहा होगा। चलिए आगे बात करते हैं। अब इन्हीं वाक्यों को हमने बनाया, इन्हीं जगहों पर अभी हम लोगों ने देखिए वुड रैदर वुड सूनर करा, हम लोगों ने रैदर देन करा और हमने प्रीफर करा। अब मैं आपको बताता हूँ कि हम यहाँ पे वुड प्रीफर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इन्हीं जगहों में वुड प्रीफर का, यानी वुड प्रीफर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो जो रूल बनेगा इसका, यानी जो वुड प्रीफर टू बनेगा, उसका रूल कैसा बनेगा, बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट इसका बनेगा कि हम सब्जेक्ट प्लस में वुड प्रीफर टू लगाएंगे और सेंटेंस को आगे बढ़ाएंगे, है ना। चलिए देखते हैं सेंटेंस कैसे बनता है। अगर इसी वाक्य के अंदर मुझे वुड प्रीफर टू लगाना हो तो ये सेंटेंस कैसे बनता है। अगर मान लीजिए मैं कहता हूँ, लेकिन हाँ एक थ्योरी मैं बताना भूल रहा हूँ, मुझे अचानक याद आया, थ्योरी भी जान लेते हैं। इन्हीं जगहों में अगर हम वुड प्रीफर का इस्तेमाल करते हैं तो इसके अंदर पर्टिकुलर एक चॉइस को डिफाइन करा जाता है। जैसे कि मैंने यहाँ बाकी सेंटेंस में बोला चाय से ज़्यादा कॉफ़ी, क्रिकेट से ज़्यादा फुटबॉल, ऐसा होता है ना। लेकिन जब हम वुड प्रेफर टू इस्तेमाल करते हैं तो वुड प्रेफर टू के साथ पर्टिकुलर एक ही चीज़ के बारे में बात की जाती है, यानी एक चॉइस के बारे में बात करी जाती है, इसमें दो चॉइस डिफाइन नहीं करी जाती। जैसे कि एग्जाम्पल ले लेते हैं, मान लीजिए मैं आपसे कहता हूँ I would prefer to coffee, I would prefer to coffee. अब I would prefer to coffee का मतलब क्या है? इस वाक्य में चाय का जिक्र नहीं है, मैंने चाय बोला भी नहीं है, है ना, या कुछ और चीज़ जोड़ी भी नहीं है कॉफ़ी के साथ। तो इट मीन्स यहाँ सिर्फ और सिर्फ कॉफ़ी की बात हो रही है। तो जब भी हम पर्टिकुलर एक चीज़ की बात करते हैं, एक चीज़ को डिफाइन करने की बात करते हैं, चॉइस को डिफाइन करते हैं पर्टिकुलर एक चीज़ के अंदर, तो वहाँ पे वुड प्रीफर टू का इस्तेमाल करा जाता है। तो ये वुड प्रीफर टू जो है बाकी चैप्टर से इसीलिए अलग है क्योंकि इसके अंदर पर्टिकुलर एक चॉइस की बात हो रही है। मैं बार बार इस बात पे ध्यान देने की बात कर रहा हूँ, आपको ध्यान रखने की बात। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर हम इन्हीं वाक्यों को जो भी हमने अभी तक पढ़े हैं, अगर हम इन्हीं वाक्यों को पास्ट में प्रयोग करते हैं, जैसे वुड रैदर हो गया या बाकी जो चैप्टर हमने करे, तो इन चैप्टर में हम हैव का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यानी कि अगर हम इन्हीं सेंटेंस को बनाएंगे तो वुड रैदर हैव हो जाएगा, वुड प्रीफर हैव हो जाएगा, का करके हम बनाया जा सकते, यानी पास्ट के सेंटेंस बनाए जा सकते हैं। जैसे कि अगर हम रूल की बात करें तो उसका रूल किस तरह से बनेगा, पास्ट में अगर बनाना हो तो वो रूल होगा हमारा सब्जेक्ट प्लस में वुड रैदर हैव प्लस में थर्ड फॉर्म बाय ऑब्जेक्ट, जो भी आप लगाना चाहें, देन ऑब्जेक्ट हमारा जो बनता है। तो subject plus would rather have plus में थर्ड फॉर्म, क्योंकि हैव के साथ हमेशा थर्ड फॉर्म का इस्तेमाल करा जाता है तो इसलिए यहाँ पे थर्ड फॉर्म आएगी, और प्लस में देन बाय या ऑब्जेक्ट लगा के सेंटेंस को हमें बनाना है। जैसे एग्जांपल ले लेते हैं, मान लीजिए मैं कहता हूँ आ, हम कार से कार से गए, लेकिन रेल से जाना मुझे ज़्यादा अच्छा लगता था। यहाँ पे मैं अपनी पास्ट की बात बता रहा हूँ कि हम कार से तो गए, लेकिन रेल से जाना मुझे ज़्यादा अच्छा लगता था। तो ये सेंटेंस बनेगा we went by car but I would rather have gone by train. I would rather have, तो मैंने यहाँ पे रैदर हैव के साथ थर्ड फॉर्म इस्तेमाल करी गॉन, क्योंकि यहाँ पास्ट की बात हो रही है। तो अगर हम इन्हीं सेंटेंस को पास्ट में डिफाइन करेंगे तो आपको हैव लगाना है, और जो आपके रूल चल रहे हैं नॉर्मल, आप उनको साथ ही इस्तेमाल करना है, बस आपको हैव लगा के थर्ड फॉर्म लगानी है, जहाँ फर्स्ट फॉर्म है वहाँ पे थर्ड फॉर्म लगा लेनी है। दैट्स फाइन. ये चैप्टर आज का चैप्टर था, थोड़ा बड़ा ज़रूर था, लेकिन मैं कहूँगा इसमें सीखने वाले पॉइंट्स काफ़ी सारे हैं, तो प्रैक्टिस करते रहें ताकि आपको अच्छे से क्लियर हो जाए। तो ये थी हमारी आज की क्लास, चलिए आगे बढ़ते हैं।
ये चैप्टर बहुत ईजी थे, कॉन्सेप्ट बहुत ईजी था, है ना, लेकिन चैप्टर बड़ा था। अगर आप इसको एक एक करके, एक एक करके करेंगे, रूल वाइज करेंगे, तो आप पाएंगे बहुत ईजी कॉन्सेप्ट है। लेकिन अगर आप इसका इकट्ठा मिक्सअप करेंगे तो थोड़ा थोड़ा कन्फ्यूजन क्रिएट हो सकती है। तो थोड़ा चैप्टर बड़ा था, लेकिन मैं जरूर कहूँगा काफ़ी काम का सिलेबस पे, इस पर थोड़ी सी मेहनत करने की जरूरत ज़रूर है। मेहनत करेंगे, मेहनत कैसे करेंगे, आपको रिटर्न कॉन्सेप्ट, रिटर्न वाइज कुछ एग्जाम्पल बनाने हैं, जनरल स्पीकिंग में यूज़ करनी है, सोचना है कि हाँ हिंदी में हम क्या क्या सोच के इसको कैसे बना सकते हैं। इस तरह की प्रैक्टिस करके आपको जल्दी जल्दी आप स्पीकिंग के अंदर इसको डाल सकते हैं, रिटर्न में डाल सकते हैं और आप इंग्लिश को बहुत ज़्यादा इंप्रूव कर सकते हैं। तो ये हमारी जो आज की क्लास थी, मैंने बड़े दिल से ये क्लास आपको दी है, तो मैं उम्मीद ज़रूर करता हूँ कि आप प्रैक्टिस ज़रूर करेंगे। अगर आप सीधा वीडियो देखते हैं और छो-, सोचते हैं कि आपको क्लियर हो गया है, तो आपको मैं क्लियर कर देता हूँ, ऐसा सोचना गलत है, क्योंकि वीडियो देखने से नहीं, वीडियो प्रैक्टिस के साथ समझ आती है। तो आप वीडियो प्रैक्टिस करें, आई मीन जो वीडियो आपने देखी उसकी प्रैक्टिस करें, सेंटेंस बनाएं, रू-, प्र-, जनरल स्पीकिंग में इसका यूज़ करें, तो आपको जल्दी जल्दी क्लियर हो जाएगा। तो ये हमारी आज की क्लास थी। अगर आपको ये चैप्टर अच्छा लगा हो, ये लेक्चर क्लियर हुआ हो, तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, और मैं ज़रूर कहूँगा इस बेल आइकन को, इस बेल आइकन को दबाना ना भूलें, क्योंकि इसी से मिलते हैं आपको हमारे नए नए वीडियो के अपडेट्स। और मैं हमेशा कोशिश करता हूँ कि आपको छोटे-छोटे चैप्टर कराऊँ जो आपकी इंग्लिश जल्दी जल्दी इंप्रूव कर सके और टाइम कम टाइम में ज़्यादा सीख सके। पर हाँ, कुछ चैप्टर थोड़े बड़े हो जाते हैं, जैसे कि हमारा आज का थोड़ा चैप्टर था, और आने वाले टाइम में भी कुछ चैप्टर बड़े हो सकते हैं। लेकिन ये मैं जब भी कराता हूँ, कराता हूँ जब मुझे लगता है ये चैप्टर आपको बहुत बहुत हेल्प कर सकता है, ठीक है। तो ये हमारी आज की क्लास थी। जल्दी मैं नए कॉन्सेप्ट को लेते आ जाऊँगा, लाता जाऊँगा, जो आपकी इंग्लिश जल्दी जल्दी इंप्रूव करती जाएंगी। तो जब तक के लिए बाय बाय।